अब लोगों का स्वावड़त है आज बसंद पंच में है और सूर्य कांत्रपाट्री निराला का जनम दिन भी है कि हम लोगों ने आज बातचीत का जो बिशेय रखा है वो आज का भारत और निराला कि मेरी व्यक्तिगत दाड़ना है कि आलधनिक भारत की जो बुनियादी समश्याएं थी उनको जितनी बारिकी से निराला समस्ते थे अपने युक के कवियों में वह अपने आप में एक बहुत ही महत्पूर्ण चीज थी यह संयोग की बाती के निराला के साथ में जो लोग थे उनके कंटेंप्रेरी प्रसाद, पंत, महादेवी वो लोग भी भारत को बहुत अच्छा समस्ते थे और भारत की समस्याओं से बाकिर थे मैं यहां सिर्फ दो बड़ी समस्याओं का जिक्र करना चाहूँगा आज के भारत के संदर्द में और यह बात्चीत सिर्फ उसी पर फोकस रहेगी इसमें पहली समस्याओं तो जो कि मैं साहित का विद्यारति हूँ यह सारी बातें साहित के ही द्रिष्टी कोर से की जाएंगी आज के भारत की और खास्तर पर हिंदी की जो समश्या है वो यह है के हिंदी में एक बड़ा बर्ग पहले था बहुत छोटा बर्ग हिंदी में एक बड़ा बर्ग तयार हो गया है जो के आलोचना को आलोचना बिधा की तरह नहीं देखता या आलोचना को आलोचना बिधा की तरह नहीं जानता निराला को कभी के तौर पर सब लोग जानते हैं लेकिन निराला बहुत अच्छे आलोचक भी थे और साहित के आलोचक थे इसकी चर्चा बहुत कम लोग करते हैं इस प्रसंग में निराला ने जो बातें उठाई हैं खासतर पर आलोचना विधा के प्रसंग में और हिंदी की जो दशा है और खास्तर पर उसमें हिंदी के जो सिक्षकों की दुरदशा है उसका भी उन्हों ने जिक्र किया है वो निराला के समय जो समस्या थी वो आज समस्या और भी ज़्यादा गहरी है लोगों को लगता है कि वो रामचे शुक्ल का जमाना था तो आलोचना बहुत उच्च कोटी की होगी हिंदी के विभागों में बहुत उच्च कोटी की चीज़ा पढ़ा ही जाती होंगी जी नहीं ऐसा नहीं था इस सितिया उस समय और भी ज़्यादा बत्तर थी इधर थोड़ा सा सुधार हुआ है लेकिन प्रॉब्लम बनी हुई है आफ इस निवन्द की खुब है कि यह निवन्द उसद्वर के लोगों में आलोचना बिधा पर लिखा गया मुझे रखता है वह से कम सब्दों में एक संपादी की है यह उनका लिखा हुआ और यह संपाद की उन्होंने सुधा मासिक पत्रका में जुलाई 1933 में लिखा था इसमें जो समस्चाइं उठाई गई यह कि आज के भारत की ज्वलंद समस्चाइं है कि आज के भारत की दो बड़ी जोलन समश्य हैं मेरी नजर में राइमिती में हिंदू मुस्लिम कि विद्वेश और टक्राओं की समश्या और साहित में आलोचना को एक विधा के रूप में न देखने की समश्या कि कि यह दो केंद्री समश्या हैं अगर हमारे हैं लिटरी क्रिटिस्द्जम शाहित की आलोचना साहित के मानकों और नियमों physician में रख्योंने लगे ठीक से लोग आलोचना को ठीक से पढ़ने और लिखने लगें समझने लगें तो साहित्त की बहुत सारी मुस्किलें कम हो जाएं उसी तरह समाज में अगर राजनी तीम खास तोर पर हिंदू-मुस्लिम टक्राओं की बाते हम छोड़ दें तो हिंदुस्तान की 50% से अधिक राजनी तेक समझ्चाय ख़त हो जाएं आई कि तो आज का भारत के संदर में दो बड़ी चनोतिया एक साहित्त की और एक समाज्च और में दोनों चनोतियों के उत्तर निर्णा साहित्त के जरिये खोषते हैं अजय को कि पहले महालोचना की बात करें निराला कहते है जो लोगा रोचना को बहुत कैजुली लेते हैं यह पंक्ति उनके लिए अच्व difROatri 우린AY और फिर, मैं जना नामक निबंध्य की शुरूगा निराला एक all चणा के लिए कि उपनिंग जो सेंटेंस से उसका उप्रायो घम सेंटेंस फोह ऑलो चया को करते हैं अब करा कि आधने मतले को ए झीड़ मरत करें यह जो है यह आलोचना साहित्य का मस्तिस्क है अब साहित्य के विकास का स्रेय अनेक अंशों में इसे ही प्राप्त है हर्दय का महत्त्यों लेकर लिखने वाली कविता भी यदि विचार और स्रंख्ला से संबद्ध नहीं तो सैशव संलाब की तरह भावोच्वास मात्र है उससे साहित्य की कोई बड़ी प्राप्ति नहीं हो सकती अनकोड और इस पूरे क्रम में इस अपनी थेयोल्टिकल लाइन को एक्स्प्रेंड करने के लिए निराला ने मेग दूत की एक कविता उसका एक चंद कि उसका विश्लिशन किया है और बहुत संदर विश्लिशन किया है और उसमें वे विश्लिशन के बाद में जो चीज संप्रेशित करते हैं वह यह कि काभी के विकास का बहुती महत्पून कारक है आलुचना है है कि हमारे यह एभी जो कभी जो कविता लिख रहे हैं और जो साहिताकर सरय लिख रहे हैं वह अलुचा को महत्पून देंडेग जैसे कि निराला इस निराला इसकी आलोचना की ताकत को समझते थे हैं कि वो लिखते हैं और बहुत ही सुन्दर ढंग चे लिखते हैं कि वो कहते हैं कि हमारी हिंदी में सबसे बड़ा अभाव यही है कि उत्तम कोटी के आलोचक कम है जो काब्य तथा साहिति के ऊपर विश्यों की विशद व्याक्षाएं कर नवीन साहितिकों का उत्कर्ष पत्र मार्जित तथा सुगम कर दें उसी में वो आगे कहते हैं आलोचना अच्छी वय है जो कृती के पीछे न रहे चाहिए कि बढ़ जाए यह जो आलोचना का जो काम है वो यह कि वो सिर्फ वो कृती की ब्याक्षा अन्वे भावार्थ बताना नहीं है बलके अलोचना काम यह कि वो नए नए विश्चों की खोच करें और नए लिखों को वे नए विश्चों पर लिखने के लिए प्रेजित करें अब इसकी जो सबसे बड़ी जो जिसे कहें के बाधा निर्याला के यहां जो देखी गई यह से काईदे से बताए जाना चाहिए लिए अध्यापक नहीं बताते निर्याला ने इसी आलोचना में हिंदी के सिक्षकों को टार्गेट किया है जो उन देरों पढ़ाते थे निर्याला ने लिखा है कालेजों में हिंदी लेकर एमे पास करने वाले विद्यार्थियों के कर्ण कुहर अध्यापक महोदेओं के अध्वुत समालोचन स्वर्थ से मोरी के मुख की तरह साहित्य और काब विज्ञान से भरते रहते हैं वह मैंने कानों से चलकर हिर्दे पर जमता है और उनके जीवन तक नहीं छूटता सत्साहित्य और परपक्क विचारों की वहीं समाक्ति हो जाती है ऐसी भारती शक्ति के लिए बाहन वनकर वे बाहर निकलते हैं यह जो हिंदी के जो एमे करते हैं विद्यार्थि और जो हिंदी को पढ़ाते हैं एमे के विद्यार्थियों को अगर आप इसको ध्यान से देखें और वो कैसे बढ़ाते हैं मोरी के मुख की तरे नाली के मुख की तरे जिसे नाली में जो है एक दम कचला जाता है कि साहित की आलोचना विश्विद्यालेव में पढ़ाने वाले अधिकतर लोग वैसे ही पढ़ाते हैं कि अहीं, और एक कि गंडगी जब एक बार विद्यारति के जेहन में बट जाती हैं दिल में उतर जाती हैं इसके दिमाग में अतर जाती है तो वो सारे जीवन उसका पीछा नहीं छोड़ती है अब कि निराल अची तरह से जानते थे कि हिंदी के जो सिख्षक हैं जो एमें की क्लासिस को पढ़ाते हैं वो कैसे थे कि हमारे एक है एक पूरा गुरुप है जो कि इस बात का निशेद करता रहा है कि पश्चिम की आलोचना नहीं आने चीए हम तो हम तो भारती हैं हमारा भारती दिमांग है हमारे भारती परंपरा है हमारे आलोचना भारती होगी लोकलिज्म की डिमांड आलोचना में बहुत है और ये रियक्शनरीश का सबसे बड़ा गड़ है उसी निभंद में निराला इस तरह के लोगों को और इस तरह के विचार व्यक्त करने वाले लोगों को निशाना मनाते हैं और वो कहते हैं कि आलोचना का सारभौम विकास आज हमारे साहित के लिए जरूरी हो गया है कि आलोचना कैसी होनी चाहिए युनिवर्सल जो फ्रांस में आलोचक पढ़ रहा है और साहित का विद्यार्थी पढ़ रहा है वही चीज हिंदी का विद्यार्थी और आलोचक पढ़े जो अमेरिका में आलोचना लिखी जा रही है वही आलोचना हिंदी का विद्यार्थी पढ़े और लिखे और हमारे हैं तो बिलकुल एकड़म अंटचेबिल भाव से हम लोग तो भारती है उन्हें लिखा कोट और वहत महत्पूर है यह आलोचना का सार्भों विकास आज हमारे साहित के लिए जरूरी हो रहा है जिससे दूसरे देशों की साहित महत्ता से मिलकर हमारा साहित अग्रसर हो साहित का विश्व बंदुत जंड समाजों में इस्थापित हो हम दूसरे देशों के साहित से ब्यावसाग्त की अधान-प्रदानस की तरहें अपने भावों का भी परवर्तन कर सके इस बारती था जनी इसकी अब चड़्चा करते रहते हैं लोग के विदेशी अलोचना नहीं चले गई विदेशी विचार नहीं चलेंगे हमें देशी बिचार चाहिए एकदम लोकल बिचार चाहिए और इस तरह की बात कहने वाले वे लोग है जो कि मोरी की तरह साहिक्त पढ़ाते रहें हिंदी के विवागों देश्च के उन लोगाने सब से ज्यादा यह गंद की फैलाई हुई है और आज की डेट में इस गंदी के सिर जिस भारतीता के गर्व से दूसरे तुछ जान पड़ते हैं वह अपनी ऐसी भारतीता में कुछ रूडियों में चलती हुई अभारतीता है हमारे साहिक्त में ऐसे विचार रखने वाले बहुत थोड़े नहीं के बराबर हैं इन दिनों बहुत ज़्यादा हैं इसलिए आलो एन इसलिए 300 वर्ष के पुराना विचारों से रंगे हुए आज के साहिक्त पर गहां उद्गार upstairs क्रते हुए बज्रपाद करते रहते हैं इंडियन इंडियन आउट लोग इंडियन आउट लोग आप माक्स की तरह आलोचना की व्याख्या मत कीजिए, आप फ्रॉइट की तरह साहित की व्याख्या मत कीजिए, क्योंकि ये सब विदेशी लोग हैं, हमको देशी चाहिए, देशी ग्यान चाहिए, देशी आलोचना दिश्टी चाहिए, मिराला कहते हैं कि इस तरह के जो लोग parti करते रहते हैं कुछ एसे जो अग्रेज है कुछ ऐसे जो पूरे भारति उन्हें मालूं होना चाहिए कि आलोचना में भारति अभारति कोई रंग नहीं वह केवल आलोचना है जिसके साथ मनुष्य मात्र के मन का संबंध है और यह ज्ञान खोकर ही हम अब तक नहीं उठ सके यह भारती और अभारती का जो अजिar के थे क्रेंशन इंपनाटि किया है जो साहित का नरक दवार ंगारि से हमारे साहित के विद्धृति सबसे ज़्यदा सी थे हुआ है अलोचना को सिर्फ अलोचना कहते हैं न वो पश्चमी होती है न वो देशी होती है न भारती होती है न भारती होती है एक कंड़ी चीज जिस पर के बहुत इंफैसिस उन्होंने दिया है जो कि काईदेस समझने की चीज है वो कहते हैं कि मनुष्य मन ही साहित है और आलोचना ही मानसिक परवर्तन का मूल और जो हिंदी का जो आलोचनात्मक परद्रश है उस आलोचनात्मक परद्रश को देखका निराला का गुस्सा देखने लाइक है निराला कहते हैं हिंदी का आलोचनात्मक बर्तमान साहिति देखकर किताब फार कर फैक देने की तवियत होती है वह मानवी मन से इतनी दूर है इतना फूल इतना जड्व है अभी उसमें बड़ी उन्नतिकी आवश्कता है निराला को तो अभी फार देने के इच्छा करती है अभी तो स्थिति है कि जो आलोचना लिख रहे है उनको भी फार देनेसे इच्छा है यह बात चलिए कह अजय कहला हुँ कि हिंदी की आलोचना में तमाम साहितिक पत्रकाओं और खासवर हिंदी के सिख्षकों ने किसा हित्तिक के भ्याच्छा के नाम पर आलोचना जैनर की जिस्तिन से राश्ट्री चैनल पर हत्या किये के उस ने पूरे के पूरे मानसिक्क विवेक और विकास की संभावनाओं को दुष्प्रभावित किया है और यह एक दिन की बात नहीं है यह अचानक नहीं घटा उन जवाने में अभी जिस समय यह निराला यह लेक लेख रहे हैं उस समय उसी कड़ी में उन्हों ने एक और लेक लेखा साहित्य में समालो चुना और यह लेक सुधा मासिक पत्रका के अक्टूबर 1934 के अंक में छपा एडिटूरियल के तौपा आलो चबो करना क्या चाहिए मालो चौना क्या क्या जो कुछ देखा उसकी प्रसंसा करना हैं जो कुछ आया उसे जोंका क्यों परोष देना है बता देना है या उसका काम प्शंद्बिन करना भी है एक कि का पत्रका के संबादक हो में जो क्या आए दिन book reviews और ऑलो चना चाहपते रहते मिराला उनको संभोजित करते हुए लिखते हैं यह साहित में समालुचना नमक निबंद में कोट प्रतदिन लेखक जिस नव साहित की स्रिष्टी करता है उसे च्छान कर उसके तत्व को पाठकों के सम्मुख रखना आलुचक का काम है कि ऐसी दसा में आलुचना को यानि पहला काम क्या है उसका कि जो कुछ साहित सामने आ रहा है नए लेक्कों की द्वारा लिखा गया कि उसमें सब कुछ पठनी और प्रसंसनी और प्रस्तुत किये जाने वाला नहीं है बलके आलुचक काम है कि उसमें से वह छाटे उसके पास में चैन का विवेक होना चाहिए और वह चुनके वह फिर पाठकों के सामने पेश करें अगरे अगरे यह एक पूरी की पूरी आप सब लोग जानते हैं कि प्रकसील आलोचना ने और प्रकसील लिखरक्षण ने निराला की बड़ी बुरी आलोचना लिखी थी एक मांत रफबाद थे राम्बिला सर्मा जिन अगरे वह भी बहुत ही बहतर लिखा था और बात में भी अध्भूत लिखा जातर जो प्रकसील आलोचना थे वह निराला की कविता पर आई दिन हमले करते रहते तो निराला पर हमले करते रहने तो इस सीज को ध्यान में रखे निराना ने जो बात कही वह बात कालांतर में और भी ज़्यादा रिलेवेंट होगे उस समय तो थी ही आज और भी ज़्याद रिलेवेंट है उन्हें न कहा कि आलोचना को यदि पार्टी प्रोपेगेंडा का एक उपाय मत्र बना लिया जाए तो क साहित की उन्हती में भैंकर बाधा पहुंचेगी साहित और समाज के प्रति अपने महान उत्तरदायत को समझ आलोचक को धल्वन्दी या बैयक्तिक इर्शाद्वेश किमवा उसके प्रत्कूल भावों को पहले हिर्दे से निकाल देना होगा अजसेयुक्ति पूर्ण निं निंदा वो प्रसंसा साहित के लिए दोनों ही घातक हैं अनकोट है यानि एक तरफ खत्रा था वह है जो के पार्टी लाइन पर लिखन अभी चलना है अभी प्रगसीलों में भी पार्टी लाइन पर लिखन चलना है इधर आरसस वालों की भी पार्टी लाइन पर लिखन चल है और साहित्त के लिए खतरनाक वे लोग भी हैं जो फेस्बुक पर आए दिन रद्धी सरदी चीजों की अध्सयुक्ति पूंट प्रसंसा करते रहते हैं साहित्ति पत्रकाओं में रद्धी सरदी किताबों की एक दम भूर भूर प्रसंसा आती रहती है या फिर वे लोग भी खतरनाक है जो कि सिर्फ निन्दा करते रहते हैं तो साहित्त की अलोचना का विकास कैसे हो हमारे यहां हैं ऐसे लोग हैं जो यह कहते हैं कि हमने इतनी थोक के साथ से आलोचना लिखी और देखो दैनिक जागराण में हमारे लेक छप रहें देनिक जंसत्ता में हमारे लेक छहप रें, देनिक हिंदु स्तान में हमारे लेक छहप रें, हमने टनों सहीत की आलोचना लिखी. यह जो बिभिन पत्र पत्र गाउमें अधैने कखवारों में जो छपने वाली टनों आलोचना थी जो आज भी है उस आलोचना को निराला आलोचना नहीं मानते निराला न बड़े जिसे रूपकी ये ढंग से उस बात पर रोश्णी डाली है उन्हें लिखा है कि हिंदी की किनी पत्रकाउं के आलोचना इस्तम्वों पर हात में तराजू लिए एक पुरुष का चित्र दिखा जा सकता है ऐसे चित्र से समालोचना के पृति जो व्रित्ती स्पुष्ट होती है उसी के अनुसार आलोचक भी काम करता है हात में काटा ले एक पल्रे में उसने आलोची वस्तू रखी दूसरे में अपने सिध्धांत तॉल में जैसी में वस्तू उत्री वैसी ही कीमत लगा दी ऐसी दुष्टा में आलोचक पहले से ही लेखक से अपने को बड़ा माल लेता है वह चाता है जैसे उसके बिचार है उनी के अन्कूल लेखक लिखे जैसा आनंद वह चाता है लेखक वैसा ही आनंद उसे दे उससे भिन आनंद की कल्पना करना उसके लिए कठन होता है परंतु प्रित्यक लेखक जो अपनी सच्ची मौलिक्ता से कृती को जन्म देता है अपना एक निराला बायू मंडल अपने साथ रखता है संभव है उसकी कृती के भीतर पैठने के लिए आलोचक को अपने सभी पूर विचारों को बदलना पड़े सहरदयता पूर्वा आलोचक जब तक ऐसा करने को प्रस्तुत नहीं रहता वह लेखक की सच्ची आत्मा तक जो उसकी कृती के भीतर भोल रही है पहुँचने की आशा नहीं कर सकता अनकोर और इस पूरे क्रम में निराला एक बहुत महत्मोर चीज एक जमाने में मैथ्यू और नॉर्ड ने जो बात कही थी उस चीज को वो उद्रित करते हैं और वो बात क्या कही थी किसी भी समाज में समालोचना या आलोचना का विकास सब्विता के विकास से जुड़ा हुआ है अगर किसी समाज को सब ये बनना है सब्विता का विकास होना है तो वहाँ आलोचना का समालोचना का विकास होना बहुत जरूरी है निराला इस बात को उधिर्द करते हैं और कहते हैं कि समालोचना सब्विता के विकास का मुख्ष यंत्र है ये मेथ्यू अर्नॉल्ड के शब्द थे जिसे की निराला उधिर्द करते हैं वह कहता है संसार में जो सबसे अच्छा जाना या सोचा गया है समालोचला को उसका प्रचार करना चाहिए किसी भी साहितिक को अपनी ही संकुचित सीमाओं के भीतर न पड़ा रहना चाहिए बाहर के बिचारों की उसे सदाई जानकारी रक्षनी चाहिए अपने ही ढ़ाई चावलों की खिच्छी पकाने से साहिति में अनुदारता तथा संक्रिणता अवश्या जाएगी हमारे हैं जो इतना जो लोकलिज्म है और संक्रिणता वाद है उसका एक बड़ा कारण यह है कि हम अपने ही साहित को बिश्व का महान साहित मानते हैं और बिश्व की साहित को पढ़ते ही नहीं है बिश्व की आलोचना को पढ़ते ही नहीं आपको हिंदी के आलोचकों में इमेद दशा का एक नमूना बता रहो आचार रामचाई शुक्रपर जब रामविला सर्मा ने पुस्तक लिखी आलोचना की सिब्दान सिंग चुहां जो अंग्रेजी पढ़ाते थे और हिंदी के बड़े आलोचक थे जो इन उन्हों ने विल्कुल गाली की भाषा में लिखा कि राम प्षाइश शुक्रपर जो रामविला सर्मा ने जो अलोचना लेखी वो अलोचना नहीं है उनमें एक सोचिलोजिव लिट्रेचर भी है अब आप सोचिए कि शिवदान सिंग चुहां जैसा बड़ा आलोचक इस चीश को जानता ही नहीं था यह जानता था तो वो गाली की तरह उसका इस्तमाल कर रहा था निराला लिखते हैं जिसे काईदे से हमें भी पढ़ना चाहिए हो समझना चाहिए वो लिखते हैं कि मैथ्यो और नॉल्ड ने अंग्रेज लिखकों को सला दी थी कि वे ग्रीग जर्मन तथा फ्रेंच साहित से पर्चे प्राप्त कर अपने यहां नए विचारों को लावें हिंदी आलोचकों को भी उसी प्रकार देश वा विदेश के अच्छे अच्छे साहित्यों से पर्चे प्राप्त कर अपने यहां नए विचारों को लाना चाहिए इस से वे स्वेम कितने आगे कितने पीछे हैं ये भी भली भाफ जान सकेंगे अपने साहित का पूर्ण अध्येन कर, अपनी संस्कृति का पूरा ज्ञान प्रात कर, जब हम दूसरों की संस्कृति वो साहित को पहिचानेंगे उस संघर्ष से सब्विता का जो नया बायू मंदल उत्पन्ध होगा भावी हिंदी साहित के अवगृद्धी के बीज उसी में छिपे होंगे अनकोड हमारे हैं तो हालत यह कि आपको पश्चमी आलोचना या पास्चात्र काबे सास्तर पढ़ाने वाले आपको लोग ही नहीं मिलेंगे हमारे ऐसे गिंती के एक दरजन लोग मिलेंगे जिननों अच्छी पश्चम के काबे सास्तर पर पस्चम की आलोचना पर कितावे लिखी हो कि अगर डेड़ सो दो से साल में हिंदी की आधनिक आलोचना का यह हाल है कि कि तम की दुर्दशाय को पर दभिव जह में पड़이 है तो लिकार कि वाधा कर सकते हिंदी विभागों में तो इसो बैसे हैं ते हुए o हिंदी के विभाग और हिंदी के विध्यारती हैं चिम्त का पर्षिय tuition पर्षिम के नए बिचार उनको देखकर वैसे ही बिदखते हैं किनारा कसी करते हैं गोया में बिगड़ जाएंगे निराला ने जो बात कही वो यह कि हमें आलोचना में सार्व हम दिर्ष्टी कोड़ से काम लेना चाहिए और आलोचना को आलोचना की तरह से देखना चाहिए इसमें हम पश्चमी और भारती या भारती और अभारती का वर्गी करन लागू न करें कि अब दूसरा प्रसंग है जिस पर के दो एक बात कहनी बहुत जरूदी है कि वह यह है कि राजनीती में यह जो हिंदू-मुस्लिम विद्वेश्च की समस्या एक बड़ी समस्या के तौर पर सामने आई है जिस तरह से आलोचना का ख्य हुआ है उस तरह से राजनीती का भी ख्य हुआ है आलोचना का ख्य हुआ है सहितकारों और सहित के पढ़ाने वाले सिक्षकों की बज़े से और राजनीतिका ख्षय हुआ है राजनीतिक्यों की वज़े से क्योंकि वहां हिंदू मुस्लिम विद्वेश एक प्रधान विश्य है निराला ने जो बात रिखान कित की जिसे के काईदेश समझने की जड़ी तो उन्होंने दो बड़े मुलिवान निवन्द लेखे उनका एक निवन्द था साहित की समतल भूमी और दूसरा निवन्द था जो को बहुत मुलिवान था मुसल्मान और हिंदू कभियों में विचार सामिया यह दो निवन्द यह दो निवन्द हिंदुस्तान की और हिंदूस्तान के अंदर हिंदी विवागों में चल रही जो पॉलिटिक्स है लगतार प्रेसर है मुस्लिम कभीयों को मत पढ़ाओ, मुस्लिम लेक्कों को मत पढ़ाओ, मुसलमानों के लिखे हुए का भाहिसकान करो, और तरहत रेके जो प्रोपेगेंड़ना है मुसलमानों के खिलाप में, कि हिंदू के वरक्स उसका लगातार एक धारावाहिक प्रवा समाज में बना हुआ है अजा लगाते है यह निवण्द है कि निवाण्द में बप्रव कोनिट को जो मीडिया ग्राप जो सम्दाने के लिए मुसलमान का दिमाग अलग होता है कि मुसलमान का दिल «अलग होता है» जो गलत है नराया लिखते हैं उस निवंड में कि हिंदू और मुसलमान दोनों जातियां उची भूमी पर एक ही बात कहती है इस लेक में हम यही दिखलाने की चेश्टा करेंगे, साथ ही हमारा यह भी विश्वास है कि जब तक हिंदू और मुसल्मान इस भूमी पर चालकर मैत्री की आवाज नहीं लगाएंगे तब तक वह स्वार्थ जन्न मैत्री स्वार्थ में धक्का लगने तक की ही मैत्री रहेगी, वैसे ही मैत्री जैसे ब्रिटिस सिंग और भारत गव की हो सकती है, हमारे यह जो हिंदू मुसलिम मित्रता है न, जिसका की बीच बीच में चुदाओं में एक पक्ष इस्तिमाल करता करता है दूसरा पक्ष एकदम दूसरे तरह से इस्तिमाल करता है लेकिन निराला जिस चीज पर जोड़ देते हैं वो यह कि भारत में और खास्तोर में साहित्य में हिंदू-मुस्लिम मैत्री एक अभिन फिनोमिना है इसे समझने की ज़रुआ थे साहित्य की यह भूमिका है कि वो हिंदू-मुस्लिम मित्रता के सवाल को खेंद्री प्रश्ण बनाए है हमारे ऐसे लोग थे आज भी है जो चीज बनी हुई है भारत की हिंदू-मुस्लिम जो समस्षा इसके अलावा जो सबसे बड़ी समस्षा हो क्या है एजुकेशन की सिक्षा की क्या सिक्षा बहुत है हमारे यह कि वो कहते हैं को निराला ने लिखा है भारत बर्स में जो सबसे बड़ी दुर्बलता है वह सिक्षा की है हिंदू और मुसल्मानों में विरोत के भाव दूर करने के लिए चाहिए कि दोनों को दोनों के उतकर्च का पूर्ण रीती से ज्ञान कराया जाए परसपर के सामाजिक व्यवहारों में दोनों सरीखों दोनों एक दूसरे की सब्विता को पढ़ें और सीखें फिर जिस तरह भाशा में मुसल्मानों के चिन रह गए हैं और उन्हें अपना कहते हुए हम किसी हिंदू को स प्रण कोश न होगा कि इसके बिना द्रण बंदुत के बिना दोनों की गुलामी के पास कट नहीं सकते हैं खासकर ऐसे समय जब के फूट डालना सासन का प्रधान सूत्र हो जब सासन हिंदू मुसल्मान के नाम पर जंता में फूट डालने की कोशिस कर रहा हो तो उसका सबसे महत्पूर्ण तरीका navi उसका सबसे बहतर प्रधुकतर यह हैं कि हिंदू मुसल्मानों की जो बहतरीन चीजें हैं उनके साहित्त की उनके ज्यान की उनके जीवन की उनकी संस्क्रति की उनको भारा जाए उसे communicate किया जया है दोनों ही सम्द्रावं में communicate किया जाए हमारे दो हालत ये है कि अब एक सुरे से धारा वाहिद chyba propaganda चल रहा है anti-islam anti-muslim अर्स प्डॉपेगंडा का अभिए क्लाइमेक्स अलाइस इंदों आज आउसाफ प्रोपेगंडा सुनु नहीं होगा यह प्रोपेगंडा भारत के स्वाधिंता5 2024 के समय में भी था जब ये निवंद लिखा गया उस समय भी था ये निवंद लिखा गया जो निराला ने उस दौर में भी हिंदू-मुस्लिम बिद्वेश बहुत-बड़ी समश्चा थी तो पिछले 100 साल में अगर हमने कौनसी चीज अरजित की कायदे से होना यह चाहिए था हिंदू-मुसल्मानों के भीच में महित्री संबन्द और द्रण होने चाहिए थे उन लोगों को आईसोलेट किया जाना चाहिए जो हिंदू-मुसलिम महित्री संबंदों में दरार डालना चाहते हैं परणाम यह निकला इस पूरे प्रपेगेंडा का कि हम मुसल्मानों के प्रति मुसल्मान हिंदू के प्रति अधिक से अधिक अनविग्य होते चले गए हम उनके बारे में कम जानते हैं, वो हमारे बारे में कम जानते हैं, हम उनके साहित को कम जानते हैं, वो हमारे साहित को कम जानते हैं, वे हमारे घर में क्या बन रहा है, उसे नहीं जानते हैं, हम यह नहीं जानते हैं, उनके घर में क्या बनता है, पहले हालत यह थी, कि हिंदू मुसल्मान पास पास रहते थे और एक क्या च्छोग लगता था दूसके च्छोग की खुश्बू दूसरे घर में जाती थी आज इस्तिती है कि महले में महले में इलाके में मुसल्मान को कोई घर भाड़े पर देने के लिए हिंदु तयार नहीं होता अल्टिमेटली मुसल्मान को गेटों में जाके मुसल्मानों की बस्ती में ही जाके अपने लिए किराई का घर खोजना पड़ता है एक अन्य चीज और बहुत महत्पूर चीज वह यह के निराला इस बात को जानते थे कि इस पूरे पूरे प्रोसेस में जो हिंदू मुसलिम विद्वेश है इसमें धार्मिक कट्टरता फलेगी और पूलेगी वो कहते हैं सामाजिक और राजनितिक जटल प्रश्णों की तरह भारत को धार्मिक प्रश्णिकावी संतोज जिनक उत्तर देना है हमारे तमाम कमजोरियों संक्रिताओं की जह में बिविद धर्म भावनाई हैं खासकर हिंदू और मुसल्मान धर्म में उन्होंने बात पके है जा पिंट पॉइंट किया है आर्ज समाज द्वारा विचारों की व्यापक्ता को बहुत कुछ साहिता प्राप्त हुई है पर जिस धंग से बैदिक धर्म का प्रचार किया गया है उसमें कट्टलता प्रधान है बिचारवान धर्मों में सार भाग देखते हैं, सभी धर्मों के मूल तत्तु मिलते जुलते हैं, आचारों के साथ धर्म के उचे अंश का कोई संबंध नहीं, बेद के ज्यान कांड के साथ मुसल्मान, इसाई, पार्सी, आध अपने अपने धर्म के भीतर से सैमत हैं, बेद क ज्याने कि बेद का मतलब डॉलेच बेद का मतलब किताब नहीं जैसा कि दयानन स्रस्वपी ने प्रचार किया था कि बेद को लेकर विवाद करने पर बेद अग्यों की मर्यादा नश्ठ होती है बेद अपने अर्थ में पूर्ण है अनकोड यह जो इस तरह की जो कि धार में कट्टर था कि जितना प्रचार समाज में होगा कि उस धार में कट्टर था का जो असर होगा निलाला की शब्दों में कि वह यह कि इससे दिमाग जो है वह और ज्यादा जड़ बनेगा कि वह कहते हैं उनका कोडिशन है और यह आखरी कोडिशन जिस तरह जड़ विज्ञान में सत्यका सार्भौम निरास्त्रे एक की मिलता है और सभी देशों को संभाव से उन्नेन करने का अधिकार कि उसी तरह धर्म विज्ञान में भी ध्याना के धर्म विज्ञान वो स्ट रिलिजस साइंस की बात कर रहे हैं धर्म की बात में कर रहें खली आजकल बड़े बड़े विचारवान ऐसे ही प्रियत्म में लगे हुए हैं, पर हमारे यहां धार्मिक कट्टरता ही प्रवल है। इसका परणाम यह होता है कि कट्टरता का जड़त्व मस्तिस्क का विकास नहीं होने देता। अपने अनकूल नहोने पर धार्मिक तत्व जूटे जान पड़ते हैं। यह आत्मा नुकूल तत्व भृत्ति बहुत बड़ी मांसिक दुर्वलता है। इसके कारण सभी रेखाओं से मनस्शक्ति का विकास नहीं हो पाता। प्रहार करने वाली पशुबृत्ति बनी रहती है। धार्मिक कट्टरता क्या करती है। कि प्रहार करने वाली पशु वृत्ति कि पैदा करती है कि मौनुश सब देशों के साहिति समाज राजनिति और धर्म का मात तो नहीं समझ पाता प्रगति एक हद तक बंधी रहती है धार में कट्टरता सारी दुनिया की प्रगति को समझने से रोपती है कि और किसी का विकास करती है कि पशु वृत्ति का विकास करती है यह जो समाज में जो धार में कट्टरता की जो लोग हिमायत कर रहें हिंदू धार में कट्टरता की जो लोग हिमायत कर रहें इस्लामें धार में कट्टरता की जो लोग हिमायत कर रहें वे असल में पशु वृ आखिर में निर्राला की बात कहके बात खत्म होगी और को कहते हैं को हिंदू औरhos ल मुसलमानों की सम Persian का इस देश की पराधिन्दा की सबसे बड़ी समस्या है में सिर्विस में इतना जोराणा चाहूंगा लोगतंत्र की सबसे बड़ी समक्र QA सबसे बड़ी समस्या थी लोगतंत्र आने के बाद संप्रव भारत के निर्माण हो जाने के बाद इस समस्या को सामप्रदाइक ताक्तों ने सबसे बड़ी राष्ट्री समस्या बना दिया और इसने राष्ट्री विकास को, राष्ट्री मस्तिस्की के विकास को, नौजवानों के विकास को, उनके अंदर रेशनल, वैज्ञानिक, सोच और उसके विकास को बड़ी दूर तक प्रभावित किया है कि निराला को याद करने का मतलब यह है हम दो चीज कर सकें तो बहुत ही वैतर हो का एक तो यह आलोचना को एक जैनर की तरह विधा की तरह हम लोग समझें और जाने कि आलोचना के सार्भौम चरित्र को हम समझें और जाने बिना किसी भेदभाव के देश बिदेश की आलोचना को हम पढ़ें और पढ़ाएं और दूसरा अगर समाच का सचमुच में स्वतंत्र नागरिक का और लोगतंत्र का विकास करना चाहते हैं तो हिंदू-मुस्लिम समझ्षा का समाधान हम हिंदू-मुस्लिम महत्री संबंदों को इस्थापित करने में फोजे साहित उसमें सबसे बड़ी भूंका अदा कर सकता है क्योंकि हिंदू जो कभी है मुस्लि से मुलिगत एकता थी कि साहित में जो सबसे महत्पूर चीज होती है वो कि साहित जो है किस तरह के सामाजिक मुलियों को व्यक्त करता है तो हिंदू-मुस्लिम महत्री का आधार बनाया चाहिए इससे हिंदुस्तान में धार में कटरताबाद से लड़ने में मदद मिलेगी और लोग तंत्र मद्रूत होगा आज निराला के जर्म दिन पर और बसंद पंचमी पर बस इतना ही बहुत बहुत शुक्या थैंक यू